Hello everyone, welcome to OnlySuccess. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे class5th जो है आपकी, उसकी हिंदी की बुक का chapter 1 हम इसमें देखेंगे और चैप्टर का नाम है राख की रस्सी। राख की रस्सी हम लोग चैप्टर का explanation तो लर्न अभी पे देख ही चुके हैं। अब हम इस वाले जो चैनल है OnlySuccess, इस पे हम लोग इसके Ques/Ans देखेंगे। ठीक है, तो देख सबसे पहले शब्दार्थ देख लेते हैं। तो पहला है समस्या। समस्या का मतलब होता है परेशानी, कोई दिक्कत होना। निराश का मतलब होता है उदास। यकीन का होता है विश्वास करना। तरीका होता है उपाय। मदद का मतलब सहायता करना। मुश्किल परेशानी। आकार बनावट। चकित हैरान हो जाना, हैरान कर देना। विलोम या फिर विपरीतार्थक शब्द जो होते हैं। चालाकी का मतलब होता है, चालाकी का मतलब तो होशियारी होता है, है ना, और इसका हमें विलोम बताना है। विलोम का मतलब होता है हमें उल्टा बताना है। तो चालाकी का मतलब बेवकूफ़ी हो गया, चालाकी का मतलब नहीं, चालाकी का उल्टा बेवकूफ़ी। चैन का उल्टा बेचैन। सादा, अ, सीधा का उल्टा सादा या फिर होशियार। ठीक है, सीधा सादा का होशियार। अ, शहर का उल्टा हो जाएगा गांव। दुखी का सुखी। खरीदना का बेचना। संभव असंभव। धूमधाम चुपचाप। सौंप कर छीन कर। मुश्किल आसान। अब प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। ले, अ, लोन पोगार कौन थे? तो लोन पोगार कौन थे? तो देखिए लोन पोगार तिब्बत के 32वें राजा थे। तो 32 का मतलब 32 होता है, तो थर्टी सेकेंड किंग थे लोन पोगार तिब्बत के। लोन पोगार क्यों चिंतित थे? तो इसका आंसर है लोन पोगार अपने बेटे के भोलेपन के कारण चिंतित थे। लोन पोगार किस चीज़ के लिए मशहूर थे? तो लोन पोगार अपनी बुद्धिमत्ता के लिए मशहूर थे। लोन पोगार ने क्या देकर अपने बेटे को शहर भेजा? इसका उत्तर है लोन पोगार ने 100 भेड़ें देकर अपने बेटे को शहर भेजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोन पोगार ने अपने बेटे को क्या लाने को कहा? तो लोन पोगार ने अपने बेटे को 100 बोरे जौ खरीद कर लाने को कहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोन पोगार का बेटा परेशान क्यों था? तो लोन पोगार का बेटा इसलिए परेशान था क्योंकि उसके पिता ने उसको कहा था कि भेड़ों को मारना या बेचना नहीं है और 100 बोरे जौ खरीद कर लाने हैं, जबकि उसके पास पैसे नहीं थे। तो भेड़ों को ना मारना है ना ही उनको बेचना है, मगर 100, अ, बोरे जो है जौ के लेकर के आने हैं और उसके पास पैसे भी नहीं थे, तो वो क्या करता, इसलिए वो परेशान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लड़की ने लड़के की पहली समस्या का हल कैसे निकाला? तो इसका उत्तर है लड़की ने भेड़ों के बाल उतार कर पहली समस्या का हल निकाला। भेड़ों के बाल उतार लिए और पहली समस्या का हल निकाल लिया। नेक्स्ट है, लड़की ने दूसरी समस्या का हल कैसे निकाला? तो उत्तर, लड़की ने भेड़ों के सींग बेचकर दूसरी समस्या का हल निकाल दिया। नेक्स्ट, राजा ने लड़की को क्यों चुनौती दी? तो राजा ने लड़की को सॉरी, क्या चुनौती दी? राजा ने लड़की को राख की रस्सी बनाने की चुनौती दी, मतलब राख से रस्सी बनाओ, इसकी चुनौती दी। नेक्स्ट, राजा, लड़की ने राजा के सामने क्या शर्त रखी? तो उत्तर है, लड़की ने राजा के सामने शर्त रखी कि रस्सी राजा को अपने गले में पहननी होगी। तो ये शर्त तो थी लड़की की कि मैं रस्सी तो बना दूंगी पर आपको उसे गले में पहनना पड़ेगा। नेक्स्ट है, राजा ने लड़की की समझदारी से खुश होकर क्या किया? समझदारी से खुश हो गया राजा बहुत, तो राजा ने लड़की की समझदारी से खुश होकर अपने बेटे से उसकी शादी कर दी। तो राजा ने क्या किया? अपने बेटे की उससे शादी कर दी, उसकी समझदारी से खुश होकर के। तो ये हमारे इसके क्वेश्चन आंसर्स हो गए। कैसा लगा वीडियो बताइए, अच्छा लगा तो हमारे चैनल OnlySuccess को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.